So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। बताइए किस राज्य ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव बनाया? तो आंसर होगा पंजाब ने। सिक्किम का राज्य मछली किसे बनाया गया? तो आंसर होगा केटली को। और अरुणाचल प्रदेश का राज्य तितली अभी बना था केसर ए हिंद। बताओ तमिलनाडु का सोलवा पक्षी अभ्यारण्य कौन सा बना? काजूवेली वेटलैंड। और आपको बताना है अभी वर्तमान में भारत में कितनी वेटलैंड साइट्स, रामसर साइट्स हो चुकी हैं और लास्ट वाली कौन सी? अगर आप कहते हो 49 होगी तो 49 नंबर की कौन सी है? अगला है सौ प्रतिशत टीकाकरण यानी कि दोनों डोज लगाने वाला पहला यूनियन टेरिटरी बना कौन सा? अंडमान निकोबार। पहला गांव पूछेंगे तो जम्मू कश्मीर का वेयान गांव। पहला जिला पूछेंगे तो हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला। पहला राज्य पूछेंगे तो हिमाचल प्रदेश। अगला है बुक है ये shuttling to the top the story of PV Sindhu को किसने लिखा? वी कृष्णस्वामी ने। वाडा world anti doping agency, headquarter है इसका मॉन्ट्रियल कनाडा में। इसके अध्यक्ष हैं क्रेग रीड। और अभी दिसंबर 2021 की बात है, वाडा की डोप उल्लंघनकर्ताओं की सूची आई थी, उसमें भारत तीसरे स्थान पर है। पहले स्थान पर रशिया, दूसरे स्थान पर इटली। अच्छा, वाडा तो हो गया विश्व में, भारत में है NADA, national anti doping agency. इसके डायरेक्टर जनरल नए बने थे, सिद्धार्थ लॉन्ग जाम उनका नाम है। और भारतीय खिलाड़ियों के लिए इसने नाडा एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था और इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे सुनील शेट्टी। अगला है हुंडई मोटर इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था? अदिति अशोक को। अब यहां से भी प्रश्न बन जाएगा, अदिति अशोक का संबंध किससे है? गोल्फर हैं ये। हुंडई मोटर के भी अभी नए मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे, अंसू किम इनका नाम है। और वैसे हुंडई कहाँ की कंपनी है ये? साउथ कोरिया की है। भारतीय राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? ये तेईस दिसंबर को मनाते हैं क्योंकि ये जयंती होती है भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी की। और इनकी समाधि को क्या कहते हैं? किसान घाट कहते हैं, याद रख लोगे आप। और देखो एक योजना है प्रधानमंत्री किसान योजना, यहाँ पे किसान का मतलब हो गया कृषक सम्मान निधि योजना, आपको याद होगा साल में दो दो हजार रुपये करके तीन किस्तें दी जाती है। कब शुरू हुई थी ये, कहाँ से शुरू हुई थी? 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर यूपी से। बताओ किस नदी पर उड़ीसा का सबसे लंबा पुल बना है? उड़ीसा का सबसे लंबा पुल है तो ये बना है महानदी पर। टी आकार का है, इसका नाम है टी सेतु, लंबाई 3.4 किलोमीटर है। वैसे भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है? भूपेन हजारिका, जिसे डोला सादिया ब्रिज भी आप कहते हो। लंबाई है 9.15 किलोमीटर, जो कि है लोहित नदी पर। ये असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है। तो बताइए वर्ल्ड रेफ्यूजी डे, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? 20 जून को। थीम क्या रही? Together we heal, learn and shine. World yoga day 21 जून को होता है ये। 2021 में हमने सातवां योगा दिवस मनाया था, जिसकी थीम थी योगा फॉर वेलनेस। और यूनाइटेड नेशन ने जो थीम दी थी वो है योगा फॉर वेलबींग।
फिर बताइए वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे कब होता है? 21 जून को होता है। और हाइड्रोग्राफी से आपको याद आएगा भारत के प्रमुख हाइड्रोग्राफर वाइस एडमिरल जो हैं कौन? विनय बदवार। अभी इनको ब्रिटिश सरकार ने अलेक्जेंडर डेल रिम्पल पुरस्कार से सम्मानित किया है। वर्ल्ड म्यूजिक डे 21 जून को ही मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 23 जून को मनाया जाता है। और United Nation Public Service Day, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, ये होता है 23 जून को ही। अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस कब होता है? 23 जून को। और अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस, डे ऑफ सी फेयरर, ये होता है 25 जून को। थीम क्या है? Seafarer at the core of shipping's future, नाविक शिपिंग के भविष्य के मूल में। MSME day, micro small medium enterprises दिवस 27 जून को होता है। थीम क्या है? MSME 2021 key to an inclusive and sustainable recovery. World sickle cell day कब होता है? 19 जून को होता है। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो बताइए गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नाम की बुक को किसने लिखा? नवदीप सिंह गिल ने। बताइए भारत सरकार ने किसे लेखा महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया? तो आंसर होगा सोनाली सिंह को। यहाँ पे लेखा महानिदेशक को बोलेंगे अंग्रेजी में C G A, controller general of accounts. और सी ए जी कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू है। बताइए किसे इंडिगो एयरलाइन का मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया? राहुल भाटिया को। बताइए Iran junior international series badminton tournament में अंडर 19 लड़कियों का एकल खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा समायरा पंवार ने, जबकि लड़कों का टूर्नामेंट जीता शंकर मुथुसामी ने। बताइए एनसीईआरटी के डायरेक्टर कौन बन गए? दिनेश प्रसाद सकलानी। एनसीईआरटी मतलब National Council of Educational Research and Training. गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में चुना गया? उत्तर प्रदेश। यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का नया अध्यक्ष बनाया गया एम जगदीश कुमार को। द इमोर्टल किंग राव के लेखक कौन है? तो आंसर होगा वोहिनी। बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर बनी कौन? दिशा पटानी। और रमेश देव का निधन हो गया, वे क्या थे? अभिनेता थे। बताइए देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स ये कहाँ पे बनेगा? तो आंसर होगा भोपाल में। एक हजार वनडे मैच खेलने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है भारत। और अभी हजारवा किसके खिलाफ खेला? वेस्ट इंडीज के खिलाफ। देश का दूसरा सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज अभी फहराया गया अरुणाचल प्रदेश में। किसे power system operation corporation limited का सीएमडी बनाया गया? एस आर नरसिम्हन को। देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? त्रिपुरा में। प्री प्राइमरी छात्रों के लिए खुले मैदान में कक्षाएं आयोजित करने के लिए पराय शिवालय यानी कि पड़ोस स्कूल को शुरू करेगा पश्चिम बंगाल।
अंडर 19 विश्व कप का खिताब किसने जीता? भारत ने इंग्लैंड को हरा करके। इसमें प्लेयर ऑफ द मैच रहे राज अंगद बावा, पाँच विकेट लिए थे इन्होंने। शासन में सुधार करने के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया भी किसने? असम सरकार ने। बताइए किस राज्य ने क्लेप कार्यक्रम शुरू किया? क्लेप मतलब हो गया क्लीन अप आंध्र प्रदेश कार्यक्रम, तो आंध्र प्रदेश इसका आंसर होगा। लता मंगेशकर का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष भारत रत्न मिला था? 2001 में। और 2022 में बात करेंगे तो भारत रत्न तो किसी को नहीं मिला, पद्म पुरस्कार मिले थे, जिसमें पद्म विभूषण चार को मिला है, पद्म भूषण सत्रह को और पद्मश्री 107 को। चलो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो बस आप तो इतना सा कि पद्म विभूषण जो चार को मिला है वो चार व्यक्ति कौन कौन है, जिससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा और ये नाम आपको याद भी होने चाहिए, नहीं याद हैं तो याद कर लेना। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं। तो आपसे पूछा था सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई है, तो आंसर होगा माधबी पुरी बुच। किन की जगह ली है? अजित त्यागी की जगह ली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे हम मनाते हैं 28 फरवरी को। एक वर्ल्ड साइंस डे भी मनाते हैं 10 नवंबर को होता है, और साइंस से रिलेटेड एक और डे होता है international day of women and girls in science, यानी कि विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, वो 11 फरवरी को होता है। मैक्सिकन ओपन 2022 का खिताब किसने जीता? राफेल नडाल ने। ये स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं। किंग ऑफ क्ले कोर्ट इन्हीं को कहा जाता है। और आपको याद होगा अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में मेन सिंगल टाइटल इन्होंने ही जीता था, जबकि वुमेन सिंगल टाइटल जीता था ऑस्ट्रेलिया के एशले बार्टी ने। बताइए अट्ठावनवीं सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ पे हुआ? कानपुर में। भारतीय रेलवे का पहला सोलर पावर प्लांट जो सीधे ट्रैक्शन को पावर फीड करेगा कहाँ पे स्थापित किया गया? बीना, मध्य प्रदेश में। Bharat T plus one stock settlement को लागू करने वाला कौन सा देश बनेगा? दूसरा देश बनेगा, पहला चाइना है। मतलब आप कोई स्टॉक खरीदते हो, शेयर मार्केट में कोई शेयर खरीदते हो, तो आपके डीमेट अकाउंट में वो टी प्लस वन डे में आ जाएगा। टी यानी कि जिस दिन आप ट्रेडिंग कर रहे हो, मैंने उदाहरण दिया था सोमवार के दिन जैसे कि आपने ट्रेड किया, वो शेयर खरीदा तो वो तो टी हो गया और प्लस वन डे उसका एक और दिन आप ले लो, यानी कि ट्यूसडे को वो शेयर आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएगा। अभी तक ये टी प्लस टू डेज लेता था सेटलमेंट में, और ऐसा करने वाला ये दूसरा देश बन गया। भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क कहाँ पे बनेगा? दिल्ली में। अच्छा, देश का पहला ई कचरा यानी कि ई वेस्ट क्लिनिक कहाँ पे खुला था? भोपाल में। दुर्लभ रोग दिवस, रेयर डिजीज डे कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। क्या थीम रही थी? शेयर योर कलर्स, अपने रंग साझा करें। कोविड नाइन्टीन हेतु भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित receptor binding domain protein sub unit vaccine, ये कौन सी है? कॉर्बेवैक्स टी एम, और इसे बायोलॉजिकल ई कंपनी ने बनाया जो कि हैदराबाद की है।
बताओ डीएनए बेस्ड वैक्सीन कौन सी है? जाइकोव डी, और इसे लगाने वाला पहला देश बन गया, यानी कि डीएनए बेस्ड वैक्सीन को लगाने वाला पहला देश बना है भारत। और प्लांट बेस्ड वैक्सीन को लगाने वाला या मंजूरी देने वाला पहला देश बना कौन सा? कनाडा। गिफ्ट सिटी में कार्यालय खोलने वाली पहली बहुपक्षीय यानी कि मल्टीलेटरल एजेंसी कौन सी बन गई? न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे आप ब्रिक्स बैंक भी बोलते हो। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है और इसका नया मेंबर अभी बना था फोर्थ नंबर का इजिप्ट। मनरेगा के लिए लोकपाल एप्लीकेशन अभी किसने लॉन्च किया? गिरिराज सिंह ने। ग्रामीण विकास व पंचायती राज मंत्री हैं ये। और भारत के पहले लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष। लोकपाल को अंग्रेजी में बोलेंगे ऑम्बड्समैन। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर जरूर जाना। Thank you guys.